नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल देव जी कर ट्रिक्स में दोस्तों हमारे चैनल पर लोर PCS की तैयरी कराई जा रही है जहां पर आपके सभी सब्जेक्ट कम्पलीट करा जा रहे हैं लगबग 10-15 दिन में पूरा का पूरा स्लिवस आपका कम्पलीट हो जाएगा हम यहां पर वही प्रस्नल लेके आए हैं जो आपकी एक्जाम में पूछे जाने की संभावना है इतिहास का यह दूसरा पार्ट है हमने सिर्फ एक पार्ट अभी बनाया है जो की आपके सुर्वास लेके बुद्ध तक हमने एक पार्ट में बना दिया है जो जरूरी कोर्शन है ठेके वही हम आपको पढ़ा रहे हैं आप लोग कोई भी वीडियो मिस मत करियेगा नहीं बाद में यह मत करिये कि सिलेवस के अमसार सर जी आपने यह वीडियो नहीं कम्प्लेट कराया है हम सब कुछ कम्प्लेट करा रहे हैं लेकिन वही प्रसन आपको कम्प्लेट करा रहे हैं जो जरूरी है तो आप हर एक वीडियो को बैलू समझेगा हर एक वीडियो को अच्छी समझेगा चलते ही स्टार्ट करते हैं अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रात नो बजी हिंदी का फुल टेस्ट कराया जाता है तो फुल टेस्ट भी रात नो बजी का लगा सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं कोशन आप से पूछा गया है कि त्रिपटक क्या ह पिछले बार उर शुर्ण प्राल जो प्राप्त करने के समय से लेकर महा पर निर्वा nuclei तक की प्रवच्नों को संग्रहीत किया गया है doveuter पिटक अब्दम पिटक और आपका सुत्य पिटक यह आपकी तीन है ठीके नेस कोशन का आती हैं कोशन आपसे अगला पूछा गया यहां पर यह दर किए हमने एक पार्ट आपका बनाया है इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा चैनल में जाएए वहां पर आपको इस प्र के गुरू आपका अलार कलाम जो थे वह आपके सांख दर्सन की आचार वह प्रिसित आपके सादक थे ठीक है और कह सकते हैं कि जब महत्मा बुद्ध जब ग्रहत यागे थे उसके पस्चात यह घ्यान की खोज में तो वह सबसे पहले किसके पास गये थे अलार कलाम के ही पा अत्या की घटना होती है उसे बुद्ध में क्या का जाता है महा भीनिस क्रमर का जाता है महा भीनिस क्रमर ठीक है और नेस कोशन का आते हैं कोशन आप से अगला पूछा गया है पर कि निम्लिकित में से किसे एसिया का जियोति पुझ कहा जाता है एसिया का जियोति पुझ अ ठीक है और यहां पर निश qooshman को आ रहते हैं qooshman आप से अगला पूछा गया है कि बुध्ध की मरत्यू के परशात प्रथम बौधिसंगीति की अध्यचता किसने की इससे समाल लीजे तो बुध्ध की मरत्यू के परशात जो आपकी प्रथम बौधिसंगीति हुई थी वह कहां पर हुई थी तो आपके राजगरा कहां पर राजगरा की एक गुफा है सब्त परणी गुफा में हुआ था ठीक है और इसमें से दो पिटकों में सुत्य पिटक और विनाय प्रटक्ट से संकलित जो आपके थे वो भी इसमें से किये गए थे और ये जो आपकी बहुत सत्रू कौन थे आपके आजात सत्रू थे जो कि हर्यक वन्स के मतलब हर्यक वन्स सम्मिनी थे उनों उनके द्वारा आयूजित की गई थी और इसकी अद्देच्छा जो की गई थी वह आपके की गई थी किसके महा कस्यप के द्वारा इसकी जो अद्देच्छता की गई थी वह महा कस्यप के दोरा option right up का A हो जाएगा ठीक है और इसी में कह सकते हैं कि जो आपके sis थे आनंद और उपाल भी मतलब इसी में उपस्ती थी इस संगीती में इनके जो sis थे आनंद और उपाल वो भी इसी में क्या थे उपस्ती थी ठीक है और next question का आते हैं question आप से अगला पूछा गया है कि नालंदा विश्विद्याले की स्थापना का यूग है नालंदा विश्विद्याले बताइए भाई किस यूग में आपका स्थापित किया गया तो नालंदा विश्विद्याले स्थापित किया गया था आपके option आपका C गुप्त काल में इस्थापित किया गया और इसका जो स्रे दिया जाता है वो आपके गुप्त सा सकते कुमार गुप्त प्रथम ठीके कुमार गुप्त प्रथम को दिया जाता है और आपके नालंदा विशुद्याला को जो नस्ट किये थे वो आपके कौन थे तो आपके बकथियार खिल-जी, ठीके बकथियार खिल-जी ने नालंदा विशुत्यारा को नस्ट कराया था, ओके, नस्ट कोशन आपसे अगरा पुछा गया है कि सुनिता की सिध्धान्द का सवर्थम प्रतिपादन करने वाले बौध दार्शनी कों थे सुनिता का प्रतिपाद की किसने किया था हमेशा से आप लोग पढ़ते आ रहे हैं तो आपस्टन राइट आपका आपका हो जाएगा नागारजुन एनामर आपका हो जाएगा कि प्रिसिद बौध दार्शनिक नागारजुन माधिक वा सुनिवाद मत के प्रवर्ट तक थे ठीक है आपस्टन राइट आपका ए हो जाएगा नेश कोशन का आते हैं कोशन आप से अगला पूछा गया है कि जैन धर्म का आधार भूत नैतिक मूल क्या है जैन धर्म का आधार भूत नैतिक मूल क्या है तो इनका नैतिक मूल है आपका आहिंसा क्या है आहिंसा याद रखी ये पॉइंट आपको बहुत जरूरी हो सकते हैं एकजाम के लिए कि एइनसा जेन धर्म का आधार बोत नयतिक मूल है जेन धर्म में एइनसा सत्य, अस्ते, ब्रह्मचर और अपरिगरा नामक पांच महावरत की वियुस्था की गई है एइनसा मतलब होता है जीव की हिंसा अर्थात हत्याना करना सत्य मतलब सदा सत्य बोला आपर इगरा मतलब संपत्य अर्जितना करना अस्ते मतलब होता है चोरीना करना ब्रामचर मतलब होता है इंद्रियों को वस्मे करना ठीके इन में से जैन ने कहा है जो कि आपके नैतिक मुल्लों को अर्थात यहां पर कह सकते हैं कि नैतिक मुल क्या था आहिंसा था ठीक है नेस्ट कोर्शन को आते हैं कोर्शन आप से एकला पूछा गया है कि जैन धर्म में पूर्ण ग्यान के लिए किस सब्दका उल्ले किया था है UPPCS 2018 में कोर्शन आपका पूछा गया था तो जैन धर्म में पूर्ण ग्यान के लिए किस सब्दका उल्ले किया था है यह किया था है आपके कैवल क्या कैवल था जैन धर्म में पूर्ण ग्यान जिसको हो जाता है तो उसको बोलता है कैवल ले कह सकते हैं मोच की प्राप्ती ठीके मोच की प्राप्ति याद रखिए महावीर जो स्वामी थे वो आपके जैन धर्मे के 24 में तीर्थ कर थे और इनको 12 वर्स की कठो तबस्य के बाद जंबिक ग्राम में रिजपाल का नदी के किनारे साल ब्रच की नीचे इनको ग्यान की प्राप्ति हुई थी ओके चलिए नेस्ट कोशन का आते हैं कोशन आप से एकला पूछा गया है किन्यम्न में से किस बहुत दिगरंथ में 16 महाजनपदों का उलेक हुआ है ये भी कोशन आपके लोवर PCS और UP PCS में भी पूछा गया है तो 16 महाजनपदों का उलेक है वो आपके किस प्रकार में है अर वर्स्तियों कह सकते हैं जैन गरंत भगवती सूत्र में 16 महाजनपदों का उलेक मिलता है ठीक है और एक पूइंट याद रखना कि 16 महाजनपदों में सबसे सक्तिसाली कौन था तो 16 महाजनपदों में सबसे सक्तिसाली आपका जो समराज था वो आपका था मगद समराज ठी क्या नाम है आपका आस्मा का नाम है याद रखिए एक मा त्रैसा सोला माजन पदों में जो दच्छिन वारत में गोधा वरी नदी के किनार एस्ति था ओके चलिए नेस कोशन का आते हैं कोशन आप से एकला पुछा है कि मगद के किस प्रारंभिक सासक ने राज रोहन के लिए अपने पिता की हत्या की एवम स्वयम की इसी कारण वस अपने पुत्र द्वारा मारा गया मतलब इसने पहले अपने पिता की हत्या की और इसके बाद खुद इसके बेटे ने उनको मार दिया अर्थात यहाँ पर कर सकते एक दूसरे की पिता को यहाँ पर हत्या करके सभी न द्वारा आपकी कर दी गई थी एक पॉइंट है देखना आजाज सत्र का एक नाम होता है कुडिक क्या बोलायता है उनको आजाज सत्र को कुडिक हो भी का आजाज यह पूछा गया था कि आजासत्र के समय ही आपकी प्रतम बौधी संगीति का आयोजन किया गया था सब्ते परणडी गूफा जो कि राजगरा में की गय थी हर एक कोशन को समत्ते चलिए हम आपको वो कोशन लेके आए हैं जो कि बहुत ही मात्वपूर है ने इसकर आप से ही विश्व का पहला गरतन्त देख लेजे विश्व का पहला गरतन्त किसी का जाता है तो वैसाली को का जाता है विश्व का पहला गरतन्त आपका कौन है वैसाली किसके द्वारा इस्थापित किया गया था तो विश्व का पहला गरतन्त वैसाली को जो इस्थापित किया था वो किया था आपकी option right आपका डी हो जाएगा लिच्वी ने यादर लिच्वी मतलब क्या होता है वैसाली कहां पर है तो वैसाली आपके बिहार में है तो वैसाली अर्थात वैसाली के लिच्वी ने विसका पहला गर्तनत इस्थापित किया था ठीके next question क आते हैं question आप से अगला पूछा गया है पर कि प्राचीन स्रावस्ति का नगर विन्यास किस आकरती का था ये भी question आपके 2018 में पूछा गया है हम वो question लेके आए हैं जिनकी संभावना है कि 2018 में है तो हो सकता है 2019 में आ जाए हो सकता है इसी question आपका बन भी जाए ठीके तो प्राचीन स्रावस्ति नगर का जो विन्यास था वो किस आकरती का था ये आपका है आपका option भी हो जाएगा अर्द चंद्राकार option आपका भी अर्द चंद्राकार है याद रखिए कि कोशल महाजनपत की राध्धानि स्रावस्ति कर नगर विन्यास करेशा था आपका अर्द चंद्राकार था ये उत्खरन के आधर पर पाया गया है ठीक है और यह कह सकते हैं कि कनिंगहम द्वारा ठीक है किस की द्वारा कनिंगहम के द्वारा 1861 में उत्तर प्रदेश इस्तित सहेत महत उत्तर प्रदेश के गोंड़ा और बाहराय जिले की समीपाप का इस्तित वहीं से आप किसकी पहचान की गई है गुर्णडा की आसपास है नेस कोशन का आते हैं कोशन आप से अगला पूछा गया है पर कैर आप से कि मालवा छेतर पर मगद की सत्ता का बिस्तार निम से किसके सासनकाल में हुआ था यह वथा आपकी सिसनाक के समय में याद रखेगा कि पुराणों के अमसार मगध नरेश सिसनाग ने अवंती नरेश चंड प्रगोश को पराजित कर अवंती अर्थात मालवा को समराज में मिला लिया था ठीके और सिसनाग ने वैसाली को दूसरी राध्धानी बनाया था याद रखेए कोशन आप से पूछेग ठीके नेस कोशन का आते हैं कोशन आप से एकला पूछा है कि मगध का समराट अपरोब परुसराम के नाम से जाना जाता है इसका मतलब समझ लीजे बिलकुल पॉइंट ये पूछे गए हैं तो मगध समराट जो के अपरोब परुसराम को नाम से जाना जाता है किस नाम से त कि नंदवन्स के संस्थापक महापदमनंद को पुराणों में अपरो परुसुराम का दुती ओतार और एक नाम और दियाता है सर्वचत्रात्मक मतलब कह सकते हैं सर्वत्र छात्रक अर्था छत्रियों का अनास करने वाला कहा गया है और यहां पर नेस्ट कोच्छन का आते हैं कोच्छन आपसे एगला पुछा गया है मगद की राध्धानी कौन थी बहुत बार कोच्छन पुछा गया है मगद की राध्धानी कौन थी तो यादर कि पुराणों के अंसार ब्रहद्रत वंस मगद पर सासन करने वाला पहला राजवंस था और इस वंस के प्रथम सासक ब् अध्रत का पृत्स था जरा संध्य न था τοाइकरि और इसके बाद फिर क्या हुआता गिर्वरज के बाद आपके उधरिणी आते हैं उधरिण और उधरिण राजगरह से राजदानी पाठ्धिल पुत्त इस्ताद कś ri. तो आपकी राजदानी राजदानी से मतलब की गिरवरज से जो आपके उधनीन आते हैं उधनीन क्या करते हैं गिरवरज से राध्धानी आपकी कहां ले जाते हैं पाटिल पोत्र और इसके बाद सिसनाग ने क्या किया सिसनाग ने वैसाली को दूसरी राध्धानी बनाया और पुना काला सुक ने अपने राध् लुकाता है और उसको पुन आपनी राध्धानी रपाटिल पुतिस्थांतरी कर देता है तो यह चार पॉइंट आपको याद रखना है यह राध्धानियों से कोश्चन गुमा फिराग देता है निच्ज कोश्चन काते हैं आपसे एकला पुछा गया है कि चेद उवंस का राजा कर्वेल किस छेत्र से सम्मन्दी था चेद उवंस यहाई से चेद उवंस भी कहा जाता है तो चेद उवंस का प्रसित शासकता खार्वेल कर लिंग ठीक है खारवेल जो की कर्लिंग से संबंदी था कर्लिंग मतलब की उड़िसा के आसपाथ छेतर पड़ता है तो वहां से आपका ये संबंदी था और ये आपका जो था वह आपका खारवेल जैन धर्म से संबंदी था ठीक है जैन धर्म का अनुयाई था ठीक है और नेस कोश्चन का आते हैं कोश्चन आपसे अगला पूछा गया है पर कि सिसनाग वन्सका हुआ सासक जिसके सासनकाल में वैसाली में दुतीब बौद संगती हुई बहुत याइंपी कोश्चन आपका है तो सिसनाग वन्सका हुआ सासक जिसके सासनकाल में वैसाली म जो बहुत धर में था वो आपके दो भागों में डिवाइड हो गया था दो भागों में आपका बढ़ गया था यहां एक पॉइंट होता है काला सोक एक नाम पूछ लेता है कि काला सोक को काक وण के नाम से भी जाना जाता है और इसने वैसाली के स्थान पर पुना पार्टिल पुत्रक अपतनी राधानी बनाया था नैसके आप से गोदा वरी नदी के तर परष्थित महाजनपत कौन था आ आपका दच्छिन भारत में गोदा वरनि देटीकेटर पर इस्ति था ये कौँना है तो आपका सी हो जाएगा अस्मक कौँना है अस्मक है ठीक है ये नरमधा न दी तदा गोदा वरनि जो आपका कौन सा है तो भारत का कौन सा चित्रे जो प्राचीन काल में अवंतिका के नाम से यह जाना जाता था आप्शन राइट आपका डी आपका मालवा ठीके 16 माजनपतों का वर्डन जो है वो बहुत और जैन गरंतों मिलता है मालवा अर्थात माजनपत वर्थमार में यह इस्तित है आपके उत्तर प्रदेश के सीतापुर में ठीक है प्रशिद नयमिसारण तीर्थ उत्तर प्रदेश के सीतापुर जिले में गुमती नदी के तट में इस्तित यहां पर आपकी एक जगाह है मतलब एक अमवस्या होती है सोमवती कौन सी अमवस्या सोमवती सोम वती अमवस्यों कि यहां पर मेला लगता है कहां पर सीतापुर में नए मिसारण में पवरानिक मानिताओं के अंसर कहा जाता है कि यहां पर आपके 88,000 रिशियों ने एक साथ तपस्या कि थी और मार भारत में भी इसका उलेख सघन वन के रूप में किया गया है और इसी के समीब आपके मिश्क्रिक नामक एक माहस दल्जीच का आस्त्रम भी बना हुआ है ठीके चलिए नेस कोशन का आते हैं कोशन आप से अगले पूछा गया है कि प्रतम भारती राज किसने इस्थापित किया था इस्थापित किया थे आपके चंद गुप्त मौर याद रखे चंद गुप्त मौर भारत का प्रतम एतियासिक सम्राज था चंद गुप्त मौर का जो जन्म हुआ था वो आपका हुआ था 340 इसवीपूर में पाटिल पुत अर्थाद बिहार में हुआ था और चंद गुप्त मौर ने लगभग आपके 322 इसवीपूर में अपने गुरु विश्ण गुप्त अथवा चाना किया कर सकते हैं कोटिल की सायता से मगद समराज की अंतिम सा सकते हैं घाना नंद तो घाना नंद को पाराजित कर मौर समराज की स्थापना किया था ठीके और इनकी जो राध्धानी थी उक्या थी तो इसकी राध्धानी पाटिल पुत्र बनाए गई गई और इसने मगद पर 24 वर्ष तक सासन किया था और भारत को सरुप्तम राजनीतिक रूप में एक उचा गया है ठीके तो हम आपको यहां पर UPPCS लेकर आपके पढ़ा रहे हैं ताकि आपको अगर UPPCS का पेपर देने जाएंगे तो एक बार मातर एक बार इस वीडियो को देख लीजेगा लगभा कोशन आपको फसने कि यहां पर 100% चांस होंगे तो सेंड्रो कोट्स की चंद्गुप्त मौरे को का का जाता था तो चंद्गुप्त को सेंड्रो कोट्स या कह सकते हैं इंड्रो कोट्स के नाम से जाना जाता था याद रखे कि एक रुद्द्रदामन का अबलेक है रुद्द्रदामन की जूनागड़ अबलेक में इसे चंद्गुप्त के नाम से कौन बैठा था तो यह बैठे थे आपके बिंदू सार कौन बैठे थे बिंदू सार थीक है चंदुकुप्त मौर ने यहां से चंदुकुप्त बारे में समझ लिजी कोशन पुछा आ सकता है देगे चंदुकुप्त मौर ने जैन मुनी भद्रबाव से जैन धर्म की दिछाली और स्तरवान बेल गोला अर्थात मैसूल चला गया जहां पर आपकी 298 इस बीपूर में उपवास पध्यती द्वारा सरीय त्याग दिया था याद रखिए जैन धर्म में उपवास द्वारा अर्थात जैन धर्म में जो कह सकते है मृत्य को यह कह सकते हैं उसे सनलेखना बीदी द्वारा या संथारा बीदी द्वारा का जाता है जब वो अपने मरत्य अर्थात प्रांड त्यागते हैं ठीक है उपास को द्वारा उसे सनलेखना बीदी का जाता है सनलेखना ठीक है और इनके मरत्य की परश्चात इनका पुत्त बिं तक था इनका मतलब की विशेंट के अंसार बताया है हिंदकुस अर्थात ये परवत भारत की प्राक्रतिक सीमा निधारित करता है ठीक है यहां तक आपकी थी उतरपरस्ची में इरान भारत से लेकर पूर में बंगाल कस्मीर सभी दूरी तक थी मतलब काफी दूर था इनका सम नेश कोचन आप से एकला पोचा गया है कि सिल्यूकस जिनको अलेकजिंडर द्वारा सिंद वा अफगानिस्तान का प्रसासक निउक्त किया था को किस भारती राजा ने पराजित किया था ये किये थे आपके ऑप्सन राइट आपको हो जगया आपर डी नमबर चंद गुप सरवाधिक योग सेनपती थे आपके सेल्यूकस निकेटर ठीक है और सेल्यूकस ने उनकी अर्था सिकंदर की मरत्यू के बाद सेल्यूकस ने उनकी मरत्यू के बाद सिकंदर द्वारा विजित प्रस्वारता के सकते हैं सिकंदर चाहता था कि हम पूरे 20 को अपने अंडर में कर लें लेकिन सिकंदर की मृत्ति के बाद उनका सेनपती था आपका सिल्यूकस इसने दुबारा ये राज्यों को जीतने की फिर से लालसा की बाद में चंदगुप्त मौर के साथ हो उसको पराजित होना पड़ा था ठीके और उसने सिल्यूकस की पुट्री से बिवा भी किया चंदगुप्त मौर जो थे वह आपके हेलना हेलना काउन थी हेलना हेलना ये थी सिल्यूकस इकेटर के पुत्री तो चंदगुप्त मौर ने पहली बार इंटरनेशनल साधी होई थी हेलना से जो की चंदगुप्त मौर ने किया था और कह सकते हैं कि हेरात कंधार वा मकरान क प्राप्त कर लिया था चंद्गुत्मौरण उनकों सिल्वकस निकैटर को 500 हाथी उपहार में दिया था ठीक है और का जाता है मतलब की दाइं और से बाइं और लिखी जाती थी यह आपकी लिपी कौन सी है तो यह लिपी आपकी option 6 को हो जाएगा यहाँ पर D number खरोष्ठी लिपी खरोष्ठी लिपी दाइं से बाइं और लिखी जाती थी ठीक है और next question आते हैं कोशन आपसे अगला पुछा गया है आपर चंदुगुत मौर के दरबार में भेजा गया यूनानी राददुद कौन था यह राददुद था आपका option C कि मेगा स्थनीज कौन था मेगा स्थनीज था याद रखेगा जो कि से ल्यूकस निकेटर ने मेगा स्थनीज नामक राददुद को भेजा था ठीक है next question को आते हैं question आप से अगला पुछा गया है पर कि बिंदोसार ने असो को किस विद्रो को समाप्त करने के लिए भेजा था तो यहां पर आपका हो जाएगा option यहां पर हो जाएगा कौन सा 8 का हो जाएगा B आपके तच्छिसिला याद रखेगे कि बहुत धर्म गरंत विद्वादान से ग्यात होता है कि बिंदोसार के समय तच्छिसिला में दो विद्रो हुए थे जिनको दवन करने के लिए बिंदोसार ने एक बार असो को तथा एक बार सुसीम को भेजा था ठीके तो यहां पर कहा हुए थे तच्छिसिला भिद्रो हुए थे ठीके और इसके बाद यहां पर last question आपके लिए आ गया है कि सारनात इस्तंब का निर्माड किसने करवाया था सारनाथ इस्तंब का निर्माड किसने करवाया था इस प्रस्ण का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है साथ में अगर आप lower pcs exam की तयारी या junior assistance की तयारी कर रहे हैं तो आप लोग हमारे दूसरे चैनल online exam mission को subscribe कर सकते हैं वहाँ पर आपको daily top 20 question current fair के ला जाते हैं जो की चूने हुए प्रस्ण होते हैं याकीन करिए एक बार वीडियो देखकर देखिए उसमें आपको विश्वास हो जाएगा और current fair आपकी वहीं से देखनों को मिलेगे online exam mission आप लोग सर्च कर सकते हैं ठीके तो आज की वीडियो में इतना ही हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में धन्नवाद जय हैं जय भारत